स्टूडेंट्स, मैं हूँ SHAINA PARMAR और एक थोड़ी इन्फॉर्मेशन है लेटेस्ट प्राइवेट और यूसोल स्टूडेंट्स के लिए एंड रीअपीयर स्टूडेंट्स के लिए। जो पहले यूनिवर्सिटी ने नहीं दिया था हमें, वो नया है, एडिशन आया है कि जिन बच्चों का एग्ज़ाम है, ये देखिए यहाँ पे क्लियरली लिखा है प्राइवेट एंड यूसोल स्टूडेंट्स जिन्होंने पहले pdf नहीं कहा था उन्होंने भेजने के लिए मॉर्निंग स्लॉट वालों को, ठीक है। क्या चेंज आई है हमारे पास कि जिनका मॉर्निंग स्लॉट है वो भी अपनी pdf, ये देखें, upload the single pdf of the answer sheet. तो आप लोगों ने pdf को अपलोड करना है यूजी और पीजी की वेबसाइट पे जो आपको उन्होंने दे रखी हुई है, ठीक है। और वहाँ पे आपका एक अंडरटेकिंग लिंक भी आएगा, उसके ऊपर आप क्लिक कर देना उसी वक्त, ठीक है। एग्ज़ाम होने के 90 मिनट के अंदर अंदर आपने अपलोड करनी है अपनी आंसर शीट। और इसके साथ साथ आपको एक और काम करना है, वो है इसे पोस्ट करना, ठीक है। तो 3 बजे से पहले पहले आपने आंसर शीट्स को पोस्ट भी करना है। तो चेंज क्या है, पहले यूनिवर्सिटी ने कहा था कि जो मॉर्निंग स्लॉट है वो सिर्फ पोस्ट करेगा, ठीक है ना। तो उन्होंने ये कहा था कि हम जो इवनिंग स्लॉट वाले हैं वो अपलोड भी करेंगे और पोस्ट भी करेंगे, लेकिन अब उन्होंने मॉर्निंग वालों को अपलोड करने को कहा है और साथ ही साथ पोस्ट करने को भी कहा है। एज सेम इवनिंग वालों ने भी अपलोड करनी है और पोस्ट करनी है। और साथ में उन्होंने यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि रीअपीयर स्टूडेंट्स भी अपनी आंसर शीट्स को वेबसाइट पे, यूजी और पीजी की वेबसाइट पे यूनिवर्सिटी की अपलोड करेंगे 90 मिनट के अंदर, और साथ ही साथ स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री करेंगे 3 बजे से पहले पहले जिस दिन आपका एग्ज़ाम है मॉर्निंग में। और अगर इवनिंग है तो अगले दिन 2 घंटे के बीच बीच में ही आपको ये सारा पोस्ट करना है, ठीक है। तो एक बार आप फिर से देख लें, इसमें कुछ भी नया नहीं है, सिर्फ एक ही चीज़ नहीं है कि इन्होंने मॉर्निंग वालों को भी बोल दिया कि अपलोड करना है, बाकी सारा सेम है। जो यूसोल के हैं, जो प्राइवेट हैं, जो रीअपीयर हैं, सभी मॉर्निंग इवनिंग ये याद कर लें कि हमने अपलोड भी करनी है यूजी और पीजी के हिसाब से आपकी जो वेबसाइट है, और हमने स्पीड पोस्ट भी करना है या रजिस्ट्री भी करनी है। तो सुबह वालों ने 3 बजे से पहले पहले करनी है और शाम वालों ने अगले दिन 2 घंटे के बीच में करनी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि आपने अगर आपका बारह, साढ़े बारह पेपर ख़त्म हो रहा है तो आपने 90 मिनट के अंदर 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 आपने अपलोड कर देनी आंसर शीट। और इवनिंग में भी जब भी आपका वो ख़त्म हो रहा है एग्ज़ाम तो आपने 90 मिनट के अंदर अंदर अपलोड कर देनी है अपनी pdf।
और सिंगल pdf बनानी है। जितनी भी आपकी आंसर शीट्स हैं उन पे, उनके ऊपर नंबर लगाने हैं, सीरियल ऑर्डर में रखना है। फर्स्ट पेज आपका एडमिट कार्ड होगा और उसके पीछे आपकी शीट्स होंगी, ठीक है। पहले पेज एडमिट कार्ड और उसके पीछे आपकी आंसर शीट्स होंगी जो स्कैन करी होंगी और वन टू थ्री फोर इस तरह से उनको प्रॉपर नंबरिंग करके pdf बनाई जाएगी, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखें। ये है आपका एड्रेस, मैं पहले भी बता चुकी हूँ। इसके अलावा आपने pdf कहाँ से कैसे बनानी है उसके लिए मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। सो भी जो नए हैं, जो पुराने हैं, I think सभी ने pdf वाला वीडियो देखा होगा, एक बार फिर से देखें। और सभी बच्चे pdf भी अपलोड करें वेबसाइट पे, प्राइवेट भी, USOL भी, reappear भी, और अपनी स्पीड पोस्ट भी करें और अपने आप को भी मेल करें ताकि आपके पास प्रूफ हो कि आपने तीन घंटे के अंदर पेपर करके ये देखें, हमारे पास प्रूफ है कि हमने अपने आप को भी मेल किया है। Thank you so much.